जितने भी लोग कॉलेज में हैं वो हमेशा सोचते हैं, चाहे वो फर्स्ट ईयर में हो, सेकंड ईयर में हो, थर्ड ईयर में, internship का बहुत क्रेज होता है, जो कि एक्चुअली भी आपको करना भी चाहिए। आपके रेज्यूमे को बहुत ज़्यादा वो अपलिफ्ट करता है और आपको भी बहुत अच्छा एक इंडस्ट्री एक्सपोजर मिलता है, रियल लाइफ प्रोजेक्ट में आप काम करते हो जिसको आपको पता चलता है कि एक्चुअल में डेवलपमेंट कैसे काम करता है। लेकिन भैया हमें आज तक ये नहीं पता चल पाया कि हमें कौन-कौन सा Skills Required है internship को लेने के लिए। मतलब वो कहते हैं ना कि मस्ट have skills, जो आपको आना चाहिए, जिससे आपका एक्चुअली में internship में सपोर्ट करता है या आपको हेल्प करता है कि ठीक है ये सारे स्किल्स आते होंगे तो मेरा internship लग जाएगा। तो टोटल ओवरऑल देखा जाए ना, अगर मैं इसको ब्रॉड स्पेक्ट्रम में डिवाइड करूँ, टोटल 3 स्किल्स है जो आपके अगर आपने स्टार्टिंग के टाइम से बिल्ड कर लिया तो चीज़ें आसान हो जाएंगी आपके लिए। सबसे पहला आता है रेज्यूमे बिल्ड करना। अब देखो, रेज्यूमे बिल्ड करना इसलिए इंपॉर्टेंट है because हम जब भी अप्लाई करने जाते हैं, अब खुद से नहीं जाते, हमारे बदले में रेज्यूमे जाता है, राइट। रेज्यूमे आपका अच्छा होना बहुत ज़रूरी है। रेज्यूमे ही सबसे पहला पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट होता है जहाँ पे आपको इंटरव्यूअर या जो भी कंपनी के मेंबर होते हैं वो चेक करते हैं कि भाई ये बंदा हमारे लिए फिट है कि नहीं है। अगर आप सिंपली सर्च करोगे ना resume hello world by Prince करके यूट्यूब पे, आपको मल्टीपल वीडियोस मिल जाएंगे। आप प्लीज़ समय निकाल के थोड़ा उसको देखने की कोशिश करो। बहुत सारे वीडियोस लाइव सेशंस के, बहुत सारे वीडियोस पार्टिकुलर बनाए हुए हैं, तो उससे आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा, जिसमें कि आपको पता चलेगा कि आपने रेज्यूमे में क्या गलती कर रखी है और क्या सही कर रखा है। जितने लोग का अच्छा रेज्यूमे है या लगता है कि आपका रेज्यूमे रिव्यू का एक लाइव सेशन होना चाहिए, प्लीज़ कमेंट सेशन करके बताना, सो that कि मैं एक रेज्यूमे रिव्यू का लाइव सेशन रख लूँ जिसमें जो लोग अटेंड करेंगे उनका मैं रेज्यूमे लाइव चेक कर लूँगा कि हाँ भैया क्या है क्या नहीं। अब आते हैं सेकंड स्टेप पे, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है, आपको कुछ ना कुछ डेवलपमेंट में आना चाहिए। डेवलपमेंट में क्या मतलब कि आप कुछ क्रिएट कर पाओ। देखो एक्चुअली में जब हम कंपनी में जाते हैं, राइट, फर्स्ट ईयर सेकंड year के बच्चे जनरली डेटा स्ट्रक्चर पे ज़्यादा फोकस करते हैं, जो कि करनी भी चाहिए, because जब हमारा एम अगर फैंग जैसी कंपनीज है कि गूगल में जाना, माइक्रोसॉफ्ट में जाना है, डेलॉइट में जाना है, जितनी बड़ी बड़ी कंपनीज है, अगर आपको सारी कंपनीज में जाना है तो आपको DSA आना चाहिए, जो कि बेसिक्स है। स्टार्टिंग की फर्स्ट राउंड सेकंड राउंड आपको डेटा स्ट्रक्चर से क्वेश्चन पूछते हैं, then after आपसे कुछ पूछेंगे आपने क्या कॉलेज में काम किया एंड ऑल। एंड देखो अगर सही मायने में देखा भी जाए डेटा स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट तो है, लोग पूछते हैं भाई, कहाँ नहीं पूछा जाता मैं वो भी बता देता हूँ। जितने भी स्टार्टअप जैसी कंपनीज हैं या जिन वैसी कंपनीज जिसको बहुत ज़्यादा मतलब नहीं है कि आपको डेटा स्ट्रक्चर आता है कि नहीं, आपको डेवलपमेंट में अच्छे अच्छा कोड कर सकते हैं, अच्छा कुछ बना सकते हैं, वहाँ पे आपका welcome है। लेकिन डेवलपमेंट एक्चुअली में ज़रूरी है जब आप internship अप्लाई करते हैं, because हर लोगों का फैंग में नहीं होता, जो कि बात फैक्ट है, वहाँ पे भी लिमिटेड सीट है। लेकिन मैक्सिमम बहुत सारी कंपनीज है, खासकर स्टार्टअप रेंज की कंपनी या मिड रेंज की कंपनी, इनका बहुत ज़्यादा नाम नहीं है और बहुत कम नाम भी नहीं है, अच्छे डिसेंट एम्प्लॉय है, वहाँ पे आपको जो internship का अपॉर्चुनिटी मिलता है वो डेवलपमेंट बेसिस से मिलता है। अब इसमें क्या कॉन्सेप्ट है भैया, मतलब कि डेवलपमेंट बोले तो जब आप कुछ बना पाओ, बनाने का मतलब either front end either back end, right. अपने कॉलेज लेवल पे कुछ अच्छा प्रोजेक्ट बना रखा है जिसको आप शोकेस कर पाओ, डिस्क्राइब कर पाओ, वो बहुत हेल्पफुल होता है। मेरे टाइम पे जो हेल्पफुल था वो यही था, मैंने प्रोजेक्ट बेसिस पे मुझे internship मिली थी थर्ड ईयर सेकंड ईयर में जाके, तो मैंने इस तरीके से internship ग्रैब करा था। और सच बता रहा हूँ, जितने लोगों को भी डेवलपमेंट वाला पार्ट अच्छे से पता है उनका internship के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब देखो डेवलपमेंट किसी भी लैंग्वेज में कर सकते हो, जावा स्क्रिप्ट है तो आप वहाँ से NodeJS कर लो, अगर आप पाइथन जानते हो तो जैंगो का फ्रेमवर्क सीख लो, जावा जानते हो तो स्प्रिंग बूट का फ्रेमवर्क सीख लो। सेम इस तरह फ्रंट एंड में जो ज़्यादातर चलता है React JS, Angular JS, Vue JS, ये सारी चीज़ें चलती हैं। कोई एक अच्छा सा चीज़ पिक करो और उस पर थोड़ा डेवलपमेंट का काम स्टार्ट करो।
अब देखो एक चीज़ और समझो, जो लोग कंप्लीटली न्यू है और थोड़ा कन्फ्यूजन में फिर कमेंट सेक्शन में सवाल पूछेंगे कि भैया मुझे क्या करना चाहिए। ट्रस्ट मी, कंप्लीटली न्यू है, कुछ भी स्टार्ट नहीं किया, पूरा का पूरा मेरा NodeJS का प्लेलिस्ट खत्म कर जाओ। एट the 10th day, 15 दिन जितना दिन में ख़त्म करने में लगाओगे, उसके बाद आपको बहुत अच्छा पिक्चर क्लियर मिलेगा। क्या ये फर्स्ट ईयर वाला बच्चा कर सकता है? कर सकता है, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। क्या कोई प्री रिक्विजिट है? कोई प्री रिक्विजिट नहीं है, बस आपका मन होना चाहिए सीखने का, that's it. अगर आप इतना कर लेते हैं, ट्रस्ट मी, आप बहुत अच्छे पोजीशन पर रहेंगे। प्रॉब्लम क्या है, हम बहुत ही ज़्यादा कुछ स्पून फीड खोज रहे होते हैं जो हमें उंगली पकड़ के करवाए, ऐसा कोई नहीं करवाएगा। लेकिन ट्रस्ट मी, ये प्लेलिस्ट इसी तरह का है। आपको स्क्रैच से एंड तक जेन AI तक मैंने इंप्लीमेंट करवाया है कि कैसे आप गूगल जेमिनाई जैसे टेक्नोलॉजी को भी अपने प्रोजेक्ट में एम्बेड कर सकते हो। Now last thing जो सबसे इंपॉर्टेंट मुझे लगता है, कम्युनिकेशन स्किल। देखो कम्युनिकेशन स्किल जब भी बात आता है ना, बहुत बच्चे घबरा जाते हैं because हर लोगों की अंग्रेजी इतनी अच्छी नहीं होती, राइट। तो हम इंग्लिश में कम्युनिकेट नहीं कर पाते। मैं ये नहीं आपको सजेस्ट करूँगा न्यूज़पेपर पढ़ो, इंग्लिश मूवीज़ देखो, ऐसा कुछ भी नहीं, ठीक है। इसमें एक दिक्कत क्या होता है कि हमारा थॉट प्रोसेस क्लियर नहीं होता है। जो हमें चीज़ बोलना है वो हमारे दिमाग में हम सोच रहे होते हैं फिर बोल रहे होते हैं। मेरा बस इतना सा कहना है, जब आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होगा किसी भी चीज़ को लेकर, जब आपको जो चीज़ अच्छे से पता होगा, आप ईजिली समझा ले जाओगे जो सामने वाला को समझना चाहता है। लेकिन हमारे साथ प्रॉब्लम क्या है कि हम अपने थॉट्स में उलझे रह जाते हैं, इसको ऐसे बोलें या वैसे बोलें, उतने देर में हमारा इंग्लिश स्टैमर करने लगता है, लड़खड़ाने लगता है। थोड़ा अपने थॉट्स को एक नैरो लाइन करना स्टार्ट करो, अपने कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझना स्टार्ट करो, चीज़ें अपने आप डाउन the line सही हो जाएंगी। अगर आपको कोई भी और डाउट है कि कैसे भैया इंटर्नशिप ग्रैब करें, कहाँ से अप्लाई करें, या कुछ अलग रोड मैप बताओ, तो डेफिनेटली कमेंट सेक्शन करके बताओ, मैं डेफिनेटली हेल्प करूँगा उसे वीडियोस बनाने का। चैनल पे नए आए तो प्लीज़ यार चैनल को subscribe करो, अपन बहुत जल्द 1 लाख सब्सक्राइबर क्रॉस करने वाले हैं, अगर आप लोगों का सपोर्ट रहा तब, ठीक है। वीडियोस को लाइक जरूर करना। बस बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, सायोनारा।